सो हाय गाइस, तो आज हम बात करेंगे कैसे आप लाइव trading कर सकते हैं, कैसे आप share market में ट्रेड कर सकते हैं। देखो अभी तक जितना हमने लर्निंग सीरीज में लर्न किया है हम वही यहाँ पे मेथड्स अप्लाई करने वाले हैं। एंड दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ इससे पहले हमने लर्निंग वीडियोस कंप्लीट करी है, वो आपको देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड कैसे ट्रेड करते हैं share market में आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पे आप स्क्रीन में देख सकते हैं हमने ओपन करा दोस्तों angel one एप्लीकेशन। एंड यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट, अगर फ्री में आप अपना डीमेट एंड trading अकाउंट बनाना चाहते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एंड trading आप स्टार्ट कर सकते हो डीमेट एंड trading अकाउंट बनाने के बाद, जिसमें टू टू थ्री डेज लगते हैं, वो आपको बना लेना होगा। देखो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे ओपन करते हैं हम निफ्टी को एंड एक एक पॉइंट अभी हम डिस्कस करेंगे। देखो ये निफ्टी होता है, बैंक निफ्टी होता है, कैसे ट्रेड करना है, हर एक पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे देखो हम जैसे चार्ट पे जाते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी जो अपने चार्ट पैटर्न्स में अपनी trading जो हमने लर्निंग वाले वीडियोस अपलोड करने में हर चीज़ डिस्कस करी है। दोस्तों क्या आप सब जिसने भाई ने मतलब ये वाला वीडियोस देखी होंगी trading चार्ट पैटर्न्स में मैंने आपको बताया था, तो आप सबको होपफुली ये सब चीज़ें समझ आ रही होंगी कि कैसे ये यहाँ पे चार्ट पैटर्न बना और कैसे आप यहाँ से डाउन की तरफ ट्रेड लेते, कैसे आप यहाँ से डाउन की तरफ ट्रेड लेते। और दो, देखो दोस्तों यहाँ पे कितना मार्केट यहाँ पे डाउन की तरफ गिरा है। सो दोस्तों अब हम बात करेंगे बिल्कुल बेसिक से कि भाई trading कैसे होती है। देखो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, ट्रेड लेने के लिए आपको एक डीमेट एंड trading अकाउंट चाहिए, जो कि हम यूज़ कर रहे हैं angel one एप्लीकेशन का। आप भी यूज़ कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। देखो उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको फंड ऐड करना होगा। फंड ऐड करने का देखो ऑप्शन यहाँ पे रहता है add fund to your trading balance, but सबसे पहले आपका फ्यूचर एंड ऑप्शन एक्टिवेट होना चाहिए। तो राइट वो कैसे पता चलेगा, आपको ऑप्शन चेन पे आना है। जैसे आप निफ्टी ओपन करोगे ऑप्शन चेन पे आना, तो यहाँ पे आप बाय और सेल तभी कर पाओगे दोस्तों जब आपका फ्यूचर एंड ऑप्शन एक्टिवेट होगा। अब देखो अब यहाँ पे हम वापिस आते हैं, ये देखो दोस्तों निफ्टी आपको देखने को मिलता है, ये बैंक निफ्टी देखने को मिलता है। तो आज हम बात करेंगे कि निफ्टी में कैसे आप ट्रेड कर सकते हैं और बैंक निफ्टी में कैसे आप ट्रेड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे थोड़ा अगर डाउन जाते हैं तो यहाँ पे कोई आपके लिए इतना खास इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, बट आपको जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपके लिए वो है ये आपको देखोगे जैसे निफ्टी इंडेक्स। तो निफ्टी के इंडेक्स पे जैसे हम क्लिक करते हैं, अब ट्रेड करने के लिए हमें क्या चीज़ पता होनी चाहिए, सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि मार्केट यहाँ से गिरेगा या फिर मार्केट अपसाइड की तरफ जाएगा। तो वो हमें कैसे पता चलता है, वो हमें दो तरीके से पता चलता है, एक ऑप्शन चेन से एंड दूसरा जो हम चार्ट देखते हैं चार्ट से। तो हम सबसे पहले चार्ट देखते हैं। देखो चार्ट देखने से आपको क्या दिख रहा है कि मार्केट लगातार, अगर पाँच मिनट का चार्ट हम यहाँ पे देख रहे हैं तो मार्केट लगातार दोस्तों यहाँ पे गिर रहा है।
मार्केट लगातार यहाँ पे फॉल कर रहा है। हालांकि मोबाइल फ़ोन में दोस्तों आपको ये सब चीज़ें देखना थोड़ा टफ रहता है, बट आपको देखने को मिल रहा है कि लगातार मार्केट यहाँ से गिर रहा है। तो जिस भाई के पास मोबाइल फ़ोन है वो मोबाइल फ़ोन पे देख सकता है, बट जिसके पास लैपटॉप या पीसी है तो प्लीज़ आप उस पर स्विच करो, वहाँ पे आपको काफ़ी डिटेल में चीज़ें क्लियर आउट होंगी। अब देखो दोस्तों, अभी के लिए मार्केट आप देखोगे, अभी के लिए मार्केट कैसे जो जोन में दोस्तों चल रहा है, अभी के लिए मार्केट एक रेंज में चल रहा है। यहाँ पे देखो, अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, राइट, यहाँ पे आप देखिए मार्केट कुछ ऐसी रेंज में चल रहा है। और हमने क्या बोला था कि जब मार्केट ऐसी रेंज में होगा तो आप रेंज ब्रेकआउट का वेट करोगे। अब देखो दोस्तों, हमें एक्सपेक्टेशन है फॉर एग्जांपल कि मार्केट यहाँ से गिरेगा। जस्ट मैं एग्जांपल के लिए ट्रेड ले रहा हूँ, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस का कुछ भी यहाँ पे दिखाने का मोटिव नहीं है। हमें लगता है कि मार्केट भाई गिरेगा, मार्केट यहाँ से डाउन जाएगा, तो हम ऑप्शन चेन पे आ चुके हैं। अब ऑप्शन चेन पे देखो अभी मार्केट कहाँ पे है, 19,130 यानी 19,135 पे भी ऑलमोस्ट मार्केट है। अगर मार्केट 19,138 अभी चल रहा है, इससे डाउन जाता है तो हमारा प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमें लगता है मार्केट यहाँ से गिरेगा। तो हम फॉर एग्जांपल इस पर क्लिक कर लेते हैं, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कौन से आपको ऑप्शंस बाय करने होते हैं। आपको ऑलवेज ये वाले ऑप्शन पुट के केस में और कॉल वाले केस में ये वाले ऑप्शन, यानी कॉल के केस में ये वाले ऑप्शन, जब आपको लगेगा मार्केट ऊपर जाना जा, जाने वाला है तो ये वाले ऑप्शंस कॉल वाले बाय करोगे। अगर आपको लगता है मार्केट डाउन जाएगा तो ये पुट वाले ऑप्शन यानी इन द मनी ऑप्शंस आप बाय करोगे। सो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इसका भाव चला है दोस्तों 111 या फिर 112 रुपीज़ ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इसको हम खरीदने वाले हैं, तो खरीदने वाले हैं तो यहाँ पे हम जैसे खरीदने पे गए तो यहाँ पे दोस्तों हम ऐड करेंगे number of lots. Number of lots का क्या मतलब है, एक लॉट को ट्रेड करेंगे निफ्टी की एक क्वांटिटी का मतलब क्या हुआ गया, यानी एक, तो यहाँ पे एक लोट का क्या मतलब दोस्तों, जैसे हम यहाँ पे एक लोट पे क्लिक करते हैं तो एक लोट की मतलब होता है कि 50 क्वांटिटी। तो निफ्टी का एक लोट कितने का होता है भाई, 50 का, यानी निफ्टी का एक लोट होता है 50 क्वांटिटी का। तो जिसको बाय करने के लिए अप्रोक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मार्जिन हमारा लग रहा है। अब दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप लिमिट पे बाय करोगे या फिर आप मार्केट पे बाय करोगे। अगर आप देखो डायरेक्ट बाय करो तो आप मार्केट पे बाय कर सकते हो, या फिर लिमिट पे अगर आपको बाय करना है, लिमिट पे बाय करने का मतलब क्या होता है कि अगर मार्केट इतने प्राइस पे आता है, अगर मार्केट, मैं कहता हूँ कि अगर मार्केट 100 रुपये पे आता है, 100 रुपये पे मैंने डाला फॉर एग्जांपल, अगर मार्केट 100 रुपये पे आएगा तो मैं वहाँ पे खरीद लूँगा, मैं वहाँ पे बाय कर लूँगा, राइट। अगर मैं मार्केट पे जाता हूँ, मार्केट पे जाता हूँ अगर, तो मार्केट पे जिस भाव पे मार्केट का प्राइस चला, जैसे अभी के लिए जो भाव चला है 105, तो जिस भाव पे चला है उस भाव पे ही मुझे मिलेगा। मार्केट का मतलब ये हुआ। सो राइट, अभी हम यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल अभी मार्केट थोड़ा बुलिश हो रहा है, देख लेते हैं एक बार इसको अच्छे से। सो राइट, तो यहाँ पे चार्ट पे वापस चलते हैं। सो हम यहाँ पे पुट ही ट्रेड करेंगे। सो यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल इस पर क्लिक कर लेते हैं और एक लोट यहाँ पे डाल लेते हैं दोस्तों। हमने 19,200 की पुट ऑप्शन पे हमने क्लिक किया। एंड यहाँ पे जस्ट आपको दिखाने के लिए, क्योंकि अभी के लिए कोई यहाँ पे ट्रेड नहीं बन रहा है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। सो फॉर एग्जाम्पल इस पर हम बाय पे, तो यहाँ पे बाय का ऑप्शन है, यहाँ पे दोस्तों हम क्लिक कर लेते हैं। सो राइट, हमने बाय पे क्लिक किया, कंफर्म कर दिया।
सो, तो यहाँ पे देखोगे ऑर्डर प्लेस्ड एंड एग्जीक्यूटेड, मतलब आपने जो अभी ऑर्डर लगाया है वो लग चुका है, जो आपने भाव खरीदा है वो मैं आपको दिखाता हूँ कितने के भाव पे आपने खरीदा है। बैक चलते हैं, थोड़ा बैक चलते हैं। सो, यहाँ पे अब ये देखने के लिए आपको देखो यहाँ पे पोजीशन आपकी चल चुकी है, इस पे क्लिक करते हैं। सो, हमने पोजीशन पे क्लिक किया तो हमने दोस्तों खरीदा है 108 पॉइंट यानी 108 108.95। तो हमने ऑलमोस्ट 109 के भाव से खरीदा है, यानी 109 के भाव से हमने खरीदा है। 109 पे हमने एक लोट खरीदा है, मतलब हमने 50 क्वांटिटी खरीदी है। तो अभी भाव कितना चल रहा है, 112 रुपीस। तो हमें कितना मुनाफा, 113 हो गया, देखो यहाँ पे 113 हो गया, 111 हो गया। तो अभी हमें 100 से 200 रुपीस का मुनाफा हो रहा है। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है दोस्तों क्योंकि हमने 109 पे खरीदा और मार्केट कितना चल रहा है अभी, मार्केट चल रहा है 111 या फिर 112 में, एग्जांपल के लिए समझो। तो अगर ये बढ़ेगा यहाँ से तो हमारा मुनाफा भी बढ़ेगा, तो हमारा प्रॉफिट भी बढ़ेगा। अगर ये गिरेगा यहाँ से, फॉर एग्जांपल, अभी मैं आपको एग्जांपल यहाँ पे देखने को भी मिल जाएगा आपको कि अगर ये नीचे जाता है, अगर ये 108 से नीचे जाएगा, अगर ये 108 से नीचे जाएगा तो वहां पे हमारा नुकसान होना स्टार्ट हो जाएगा। कितना नुकसान हो सकता है वो ये डिपेंड करता है कि मार्केट कितना डाउन जा रहा है। अभी के लिए देखो ये हमारा यहाँ पे डाउन आ चुका है प्रीमियम। जस्ट आपको दिखाना और समझाना हमारा यहाँ पे मोटिव है कि ताकि आप समझ सकें कि कैसे मार्केट एक्ट करता है, कैसे मार्केट बिहेव करता है। सो now तो यहाँ पे प्रीमियम देखो अब 105 आ चुका है और हमारा कितना नुकसान यहाँ पे चल रहा है, एक सौ अस्सी रुपये का, माइनस एक सौ अस्सी रुपये का यहाँ पे हमारा नुकसान चला है। अब भाई आप बोलोगे कि भाई यहाँ पे नुकसान होगा, नुकसान होगा बट कैसे मैनेज करते हैं वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। सो राइट, यहाँ पे तो हमारा कोई भी ट्रेड नहीं बना है, इसलिए मैंने आपको जस्ट दिखाने के लिए ये सब मैंने ट्रेड लगा के रखा है ताकि आप समझ सकें कि कैसे यहाँ पे share market में ट्रेड होता है। और रियलिटी क्या है, रियलिटी भाई ये है कि यहाँ पे लॉस भी होगा, अगर आप प्रॉपर सिस्टम से नहीं करोगे तो लॉस होगा, अगर सिस्टमेटिक करोगे तो वहाँ पे आपका प्रॉफिट भी होगा, वहाँ पे आपका प्रॉफिट भी होगा। सो now तो अभी के लिए जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी सौ रुपये भाव चला है, एक सौ एक रुपये भाव आ गया। अब आपको लगता है कि भाई अगर मार्केट अगर मार्केट यहाँ पे नाइन्टी रुपीज़ से नीचे नहीं जाना चाहता, अगर मार्केट नाइन्टी रुपीज़ से नीचे गया तो भाई मैं वहाँ पे एग्जिट हो जाऊंगा, तो उसको हम दोस्तों कहते हैं स्टॉप लॉस। तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं, ये आपके लिए प्लस पॉइंट रहता है। अभी देखो हमने 108 के भाव से खरीदा है, अभी हम यहाँ पे नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाने वाले हैं। वो कैसे लगता है देखो, फॉर एग्जांपल आपने नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाना है, इस पर आपको जो पोजीशन चली है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा add stop loss. Add stop loss पे जैसे हम क्लिक करते हैं, ये सीखने वाली बात है, यहाँ पे जरूर सीख लीजिए आप, इससे आपका बड़ा लॉस होने से बच सकता है share market में और बड़ा प्रॉफिट भी बन सकता है आपका इसी वजह से, राइट। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखो अब यहाँ पे हम मार्केट को ऑर्डर देंगे, जो हमारा ब्रोकर है उसको हम ऑर्डर देंगे कि भाई 90 रुपीज़ पे अगर एक पोजीशन आती है, अगर 90 रुपीज़ पे पोजीशन आती है तो मुझे इस ट्रेड से बाहर निकाल देना। फिर चाहे आप उसके बाद अपना काम करो या कुछ भी करो, ये आपको 90 रुपीज़ पे अगर आएगा तो बाहर निकाल देगा, अगर नहीं तो आपका प्रॉफिट वहाँ पे चलता रहेगा। समझना, अगर 90 रुपीज़ पे लिमिट आप लगा दोगे कि 90 रुपीज़ अपने ब्रोकर को आप बोल दोगे कि भैया कि मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस है नब्बे रुपीज़, अगर नब्बे रुपीज़ से नीचे ये प्रीमियम गया, अभी सौ रुपीज़ चल रहा है, तो मुझे इस ट्रेड से बाहर निकाल देना, मेरा लॉस बुक कर देना। या आप एक ऑर्डर दे रहे हो, राइट, आप एक ऑर्डर लगा रहे हो, ये समझने वाली बात, आप ऑर्डर दे रहे हो अपने ब्रोकर को कि भाई अगर नाइन्टी रुपीज़ से नीचे भाव आ गया तो मुझे यहाँ पे एग्जिट कर देना। आप समझने वाली बात यहाँ पे क्या कि ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस, दो टाइप के प्राइस होते हैं, ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस। आप इसको सेम भी रख सकते हैं या फिर आप इसको थोड़ा चेंज भी कर सकते हैं, बट चेंज करने के लिए आपको याद रखना लिमिट प्राइस को आप चेंज कर सकते हो और आप ट्रिगर प्राइस को उतना ही प्राइस रखना जितने पे आपको स्टॉप लॉस रखना। हम फॉर एग्जांपल नाइन्टी रुपीज़ पे स्टॉप लॉस रखना है, अब नाइन्टी रुपीज़ पे स्टॉप लॉस रखा, लिमिट पे रखना, इसको मार्केट पे मत करना। सो राइट, लिमिट पे रखना, इसको मार्केट पे मत करना। तो हमने सेल ऑर्डर ये यहाँ पे कंफर्म कर दिया है। हालांकि ये सेल नहीं होगा, अभी सेल नहीं होगा आपका, जब नाइन्टी रुपीज़ पे आएगा दोस्तों तब ही सेल होगा। मतलब आपने अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट कर लिया कि भाई मुझे यहाँ से इससे ज़्यादा लॉस नहीं चाहिए, अगर यहाँ पे नब्बे रुपये से नीचे प्रीमियम जाने लगा तो मुझे बाहर निकाल देना। सो अभी के लिए अगर ट्रेड को देख लेते हैं तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 170 130 नुकसान हमारा चल रहा है। तो अभी के लिए आपके सामने ये सारा डिटेल आपके सामने है, लॉस होगा प्रॉफिट होगा सब आपके सामने ही है, बट आपको ताकि रियलिटी पता चल जाए, हमारा मोटिव वो रहता है। एंड प्रैक्टिकली चीज़ों को समझना है, जल्दबाजी में ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि विदाउट कोई सेटअप ट्रेड नहीं बनता है। इसलिए मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए कि कैसे ट्रेड होता है। सो, अब वापस चार्ट पे चलते हैं, चार्ट क्या कहता है। सो राइट, चार्ट पे हम आते हैं तो चार्ट अभी हमें इस रेंज के अंदर ही देखने को मिल रहा है। मैंने क्या कहा था भाई अपनी लर्निंग वीडियोस के अंदर कि जब तक जब तक ये रेंज इधर साइड ब्रेकआउट ना करे, इसका मतलब क्या हुआ कि जब तक अगर ये रेंज डाउन की तरफ ब्रेक करती है तो ऐसे रिटेस्ट करके नीचे जाने का वेट करना है, अगर ये रेंज टॉप पे ब्रेक करती है तो ऐसे हमें इसका वेट करना है ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट का। तो अभी यहाँ पे ना तो ब्रेकआउट हुआ है, अभी रेंज के अंदर ही मार्केट चला है, जब तक इसके अंदर मार्केट है तब तक हमें कुछ भी नहीं करना है। सो राइट, तो हमारे जबकि हालांकि हमने पुट की तरफ ट्रेड लगाया है वो आपको जस्ट दिखाने के लिए। सो now guys, तो यहाँ पे इतना आसान भी नहीं है trading, बट बहुत मुश्किल भी नहीं है। अगर आप सिस्टम से करोगे, प्रैक्टिकली चीज़ों को समझोगे तो आपके लिए मुश्किल नहीं है। हमने अपनी लर्निंग वीडियोस की सीरीज में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट या कोर्स लेवल की चीज़ें मैं आपको फ्री में बताई है भाई, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जा करके देखना चाहिए। अगर आपने फर्स्ट टाइम लर्निंग आप कर रहे हो, trading शुरू कर रहे हो, मैं प्लेलिस्ट का लिंक यहाँ पे आई बटन पे लगा देता हूँ, वो जाके देखना। एंड यहाँ पे देखो ट्रेड अभी हमारा नो लॉस नो प्रॉफिट के जोन पे चल रहा है, मतलब जीरो जीरो समझो आप, पचास रुपीज़ लॉस, साठ रुपीज़ लॉस दिखा रहा है, अब तीस रुपीज़ लॉस आ गया, मतलब यहाँ पे कोई प्रॉफिट नहीं, कोई नुकसान नहीं अभी के लिए। अब देखो प्रॉफिट आ रहा है, ग्रीन आ रहा है, तो अभी के लिए इसको छोड़ देते हैं, देखा जाएगा जो होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे ऑर्डर दे दिया है किसको, अपने ब्रोकर को, कि भाई मुझे नाइन्टी रुपीज़ पे अगर ये आता है तो मुझे बाहर निकाल देना, तो मेरा जितना नुकसान होगा वो मेरा, और जो मेरी कैपिटल बच जाएगी वो भी मेरी। तो यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको, क्योंकि ये कन्फ्यूज़न हो सकता है आप सभी के लिए। अगर आप डायरेक्टली इसको सेल करने जाओगे, अगर मैं इसको एग्जिट करता हूँ डायरेक्टली मार्केट प्राइस पे, सो ये एग्जिट नहीं होगा, समझना। अब यहाँ पे क्यों, क्योंकि हमने ऑलरेडी एक ऑर्डर दिया हुआ है मार्केट को। अगर आपको एग्जिट करना है तो पहले इस वाले ऑर्डर को दोस्तों आपको कैंसिल करना होगा, पहले इसको कैंसिल करना होगा, फिर जा करके आप इस वाली पोजीशन को एग्जिट कर पाओगे। ये चीज़ आपको अभी याद रखना है। सो now guys, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया कि कैसे हम ट्रेड करते हैं, ट्रेड पंच आउट कैसे करते हैं angel one में। मैंने आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाने की कोशिश करी है। देखो इससे आसान मुश्किल है भाई कोई समझा पाए कि कैसे ट्रेड लेते हैं, मैंने आपको बता दिया। अब आपको देखो ऑप्शन चेन भी समझना है, राइट, कैंडलस्टिक समझना है कैसे काम करता है, चार्ट कैसे काम करता है, चार्ट पैटर्न, चार्ट रीडिंग करनी है। क्योंकि देखो भाई यहाँ पे होगा क्या, फॉर एग्जांपल आप किसी जॉब की तैयारी करते हो तो जॉब के लिए आप कितनी प्रिपरेशन करते हो, बिजनेस के लिए कितना सेटअप आप डालते हो, वही भाई trading is a business है, इसलिए थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। मुनाफा भी होगा, लॉस भी होगा, प्रॉफिट होगा, नुकसान होगा, प्रॉफिट होगा, नुकसान होगा, but risk and money management बहुत इंपॉर्टेंट है। रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट की है share market के अंदर। सो now दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत इंफॉर्मेटिव लगी होगी एंड आपको समझ भी आ गया कि कैसे ट्रेड करते हैं मार्केट में। सो मिलेंगे आपको दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।